मंजीत आपके पास latest information क्या है ये भी अंदेशा जाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है भी संभावना है confirm नहीं है ये तो Indian Air Force को ही बताना है क्या ये mid-air दोनों विमान आपस में टक रहा है थे फिर या अलग-अलग ये दुरगटना ग्रस्त हुए मंजीत आप हमें सुन पा रहे हैं मंजीत आप तक हमारी आवास पहुंच पा रहे हैं चले मंजीत को हम दुबारा दुबारा संपर करने की कोशिश करेंगे तक्रिक समस्या की वज़े से डेव अंकुर भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और ये rescue की तस्वीरे इस बीच हम पर पहुँच गया और किस तरह से ये देखे rescue की तस्वीरे आई हुए है helicopter आपको नसर आ रहा है helicopter वही मौके पर उतारा गया आनन फानन में तुरंत अधिकारियों ने वहाँ पर हाई लेबल चुकि खुद रक्षा मंत्री मॉनिटर कर रहे हैं इस गटना की rescue की तस्वीरे स दो हमारे इंडिनेर फोर्स के जो fighter jets हैं वो दुरगटना के शिकार हुए है एक सुखोई 30 आई और एक मिराज 2000 और जानकारी मिल रहे है कि मुरैना में ये दुरगटना ग्रस्त हुए है लेकिन अब सवाल यह है कि अभी तक information इंडिनेर फोर्स आगे साजा करेगी इंतजार बस उस पलका है क्या ये मिडियर क्रैश है या फिर अलग-अलग ये दुरगटना के शिकार हुए लेकिन रात की बात ही है जिस तरह से हमारे सायोगी लगातार information दे रहे हैं कि दो जो pilots हैं देश के asset होते हैं pilot वो सुरक्षित बताए जा रहे हैं लेकिन एक की अभी तलाश जा रही है और यह जो rescue operation आप देख पा रहे हैं मंजीत नेगी हमारे सायोगी चुड़े हुए मंजीत आप से जाना चाहेंगे आप latest information दर्शकु को बताएं क्या कुछ Indian Air Force की तरफ से कहा गया है और क्या आपके पास जानकारी है इस वक्त मिल पा रहे हैं कि आज तो फिलाल अधिकारिक तौर पर इस बात की पुष्टी कर दी गई है कि एक पाइलेट की दुर्खटना में मौत भी है और दो फिलाल प्रक्षित निकाले गए हैं वो मिडियर और जहां तक दोनों दुर्खटना के प्रास्मिक तौर पर जो जानकारी मिल पा रही है यह माना जा रहा ह कि दोनों आपस में टकरानी की वजह से यह बड़ी दुखटना हुगी है दोनों ने सुगह बिलकुल मिडियर क्रेश की बात सामने आ रही है हलंकि आधिकारिक तौर पर जो कोड़ फिंक्वारी जो ऑर्डर की गई है उसके बाद ही इसकी पुक्ता डिटेल जनकरे मिलेगी इसकी बात सामने आ रही है कि एक मिडियर क्रेश के तौर पर दोनों जो लाकुल विमान है उन्होंने एक प्रेक्टिस के तहट एक ट्रेलिंग उडान के तहट दोनों ने साथ उडान भरी और उडान भरने के 10 से 15 मिनट के अंदर ही दोनों मिडियर क्रेश आपस में टकरान की वेजे़न से पर्ट और फूर्वरा भान में जा कर गिरा एँस तामने आरे हैं बिलकुल दर्शेकों को यह जानकारी दे दे बड़ी खबर है हुआ में विमान यह टक्र है और यह इनका जोरदी टक्र या जोरिजन रों सुखह्छ 30 आई विमान आपस में टकराए ये प्लेन क्रैश हुआ जेट क्रैश हुआ उसके बाद से ये तस्वीरे आप देख रहे हैं और जिस तरह से मंजीत नेगी और हमारे समधाता यहाँ पर जानकारी साजा कर रहे हैं कि एक पाइलेट हमारे शहीद हो गए हैं और दो पाइलेट स रक्षित बताये जारे हैं जिनका अरेस के ओपरेशन किया गया है उपचार के लिए उनको भीजा गया है और इस बाबत रक्षा मंतरी की भी निगाहें लगातार भने हुई हैं आप सबी सयोगियों का बहुत शुक्रिया